ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें एवन न्यूस टीवी नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबाए और नोटिफिकेशन के लिए दिये गए बैल आइकन पर क्लिक करें हमारे वीडियोज को लाइक, शेर और कमेंट करें नमस्कार एवन न्यूस टीवी में आपका स्वागत है, मैं हूँ प्रियाधीत आईए जानते हैं से स्पेशल रिपोर्ट के बारे में तिल का प्रियोग मानसिक दुरबलता को कम करता है जिससे आप तनाव से मुक्त रहते हैं प्रति दिन थोड़ी मात्रा में तिल का सेवन कर अपमानसिक समस्याओं से निजाद पा सकते हैं तिल का प्रियोग बालों के लिए वर्दान साबित हो सकता है इसके प्रियोग से बालों का ज़रना बंद हो जाता है तिल का अपयोग चहरे पर निकार लाने के लिए भी किया जाता है इसके लिए तिल को दूद में भीगो कर उसका पेस्ट चहरे पर लगाने से चहरे पर प्राकरतिक चमक आती है और रंग भी निखरता है शरी के किसी भी अंकी तचा के जल जाने पर तिल को पीस कर घी और कपूर के साथ लगाने पर आराम मिलता है और घाओ भी जल्दी ठीक हो जाता है सुखी खासी होने पर तिल का मिश्रीवा पानी के साथ सेवन करने से लाब मिलता है इसके अलावा तिल के तेल को लैसुन के साथ गरम करके गुनगुने रूप में कान में डालने पर कान के दर्द में आरा मिलता है सर्दियों में तिल का सेवन शरीर में उर्जा का संचार करता है और इसके तेल की मालिश से दर्द में राहत मिलती है तिल दातों के लिए भी फायदे मन्द है सुबह शाम ब्रश करने के बाद तिल को चबाने से दात मजबूत होते हैं साथ ही यह कैशियम की आपकूर्ती भी करता है फटी एडियों में तिल का तेल गर्म करके उसमें सेंधन अमक और मूम मिलाकर लगाने से एडिया जल्दी ठीक होने के साथ साथ नर्म वा मुलायम हो जाती हैं मूमें च्छाले होने पर तिल की तेल में सेंधन अमक मिलाकर लगाने पर च्छाले ठीक होने लगते हैं स्पेशल रिपोर्ट में फिल हाल इतना ही ऐसी और जानकारियों के लिए देखते रहें एवन न्यूस टीवी ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें एवन न्यूस टीवी नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबाए और नोटिफिकेशन के लिए दिये गए बैल आइकन पर क्लिक करें हमारे वीडियोस को लाइक, शेर और कमेंट करें